नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। भारत की सबसे बड़ी power sector की कंपनी NTPC में नौकरी करने वाले इच्छुक उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल NTPC limited की subsidiary company NTPC mining limited द्वारा विभिन्न पदों पर कुल 114 रिक्तियां निकाली गई हैं। यह भर्ती Mining Overman के बावन पद और Magazine Incharge में सात पद, Mechanical Supervisor इक्कीस पद, Electrical Supervisor तेरह पद, Vocational Training Instructor में तीन पद, Junior Mine Surveyor में ग्यारह पद, Mining Sirdar में सात पद शामिल हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख इकतीस दिसंबर 2023 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website careers dot N T P C dot C O dot in पर आकर आवेदन कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं आवेदन शुल्क के बारे में। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार एस सी, एस टी, दिव्यांग वर्ग से हैं, महिला उम्मीदवार हैं या फिर भूतपूर्व कर्मचारी रह चुके हैं, उनसे किसी प्रकार के आवेदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे। चलिए अब जानते हैं इस भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता के बारे में। तो बता दें कि इसमें अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग शैक्षणिक योग्यता निर्धारित किए गए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे Mining Overman और Magazine Incharge की। तो इस पद के लिए उम्मीदवार को साठ प्रतिशत अंकों के साथ माइनिंग में diploma, Overman qualification certificate और फर्स्ट एड सर्टिफिकेट होना जरूरी है। तो वहीं Mechanical Supervisor के लिए न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ मैकेनिकल या प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में डिप्लोमा, डिप्लोमा होना जरूरी है। अब बात करते हैं Electrical Supervisor की, तो इन्हें न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में डिप्लोमा करना अनिवार्य है। आप जानेंगे Vocational Training Instructor के पद के शैक्षणिक योग्यता को, तो इसमें न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ माइनिंग इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल में डिप्लोमा और पाँच सालों का वर्क एक्सपीरियंस होना जरूरी है। अब आखिर में बात करेंगे Mining Sirdar के बारे में, तो इन्हें न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ दसवीं पास होना और वैलिड Mining Sirdar सर्टिफिकेट या वैलिड फर्स्ट एड सर्टिफिकेट होना जरूरी है। चयनित उम्मीदवारों को चालीस हजार रुपये से लेकर पचास हजार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। यदि इसके उम्र सीमा की बात करें तो उम्मीदवार की अधिकतम उम्र तीस वर्ष से अधिक होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्ग के लोगों को इसमें छूट दिए जाएंगे। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा और स्किल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। आइए अब बात करते हैं इसके आवेदन प्रक्रिया के बारे में। आवेदन करने से पहले उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे जारी हुई अधिसूचना को जरूर पढ़ लें। नोटिफिकेशन लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। आवेदन करने के लिए सबसे पहले इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसके लिए लिंक भी हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। ये आने के बाद आपको इसके होम पेज पर रिक्रूटमेंट लिंक का ऑप्शन दिखेगा। इस पर क्लिक करें, आगे बढ़ें और NTPC mining limited recruitment of experienced person in coal mining application start date बारह बारह दो हज़ार तेईस पर क्लिक करें। यहाँ आने के बाद आवेदन पत्र को ध्यान से भरें और मांगे गए जरूरी दस्तावेजों को अपलोड कर दें। फिर आखिर में अपने आवेदन सबमिट कर दें। साथ ही इसके प्रति की एक कॉपी अपने पास जरूर रख लें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।